Next question, five pencils and seven pens together cost rupees fifty. तो स्टूडेंट्स पहले हम यहाँ पे वन पेंसिल का कॉस्ट और वन पेन का कॉस्ट कंसिडर करते हैं। वन पेंसिल का कॉस्ट को मैं एक्स कंसिडर कर रही हूँ और वन पेन का कॉस्ट को वाई कंसिडर कर रही हूँ। अब फाइव पेंसिल्स यानी कि फाइव एक्स होगा और सेवन पेन्स यानी कि सेवन वाई होगा। इन दोनों को का टुगेदर का कॉस्ट हमें गिवन है फिफ्टी। अब सेकंड कंडीशन में दे रहा है सेवन पेंसिल्स यानी seven x and five pens यानी फाइव वाई, इन दोनों का कॉस्ट है फोर्टी सिक्स रुपीज़। तो ये हमारा दो इक्वेशन मिल गया है। अब मैं क्या कर रही हूँ, इस इक्वेशन को सेवन से मल्टीप्लाई करूँगी और इस इक्वेशन को फाइव से मल्टीप्लाई करूँगी। Seven multiply five is thirty five, thirty five x plus seven multiply seven is forty nine, forty nine y is equals to fifty into seven, fifty into seven is three hundred fifty. अब इस इक्वेशन को फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो five into seven is thirty five x, five into five is twenty five, तो twenty five y, forty six into five, five six thirty, three carry में हो जाएगा, फाइव इंटू फोर ट्वेंटी और twenty plus three is twenty three, तो टू हंड्रेड थर्टी हो गया। अब यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट सेम है और हमारा जो सिंबल है वो भी सेम है, तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को माइनस कर देंगे। तो सेकंड इक्वेशन माइनस करेंगे तो यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फाइव भी माइनस हो जाएगा और माइनस टू हंड्रेड थर्टी हो जाएगा। थर्टी फाइव एक्स और माइनस थर्टी फाइव एक्स कैंसिल हो जाएंगे, forty nine minus twenty five it will be equals to twenty four, तो ट्वेंटी फोर वाई। अब थ्री हंड्रेड फिफ्टी से टू हंड्रेड थर्टी को अगर हम माइनस करते हैं तो हमको मिलेगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो y equals to one hundred twenty by twenty four, that means equals to होता है फाइव। वाई हमें फाइव मिल गया। तो स्टूडेंट्स हम x निकालते हैं, तो five x seven into five is thirty five is equals to fifty. तो five x equals to fifty minus thirty five यानी कि फिफ्टीन, तो एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा थ्री। अब हमारा यहाँ पे टू पेंसिल्स और थ्री पेन्स का कॉस्ट है, तो टू पेंसिल्स यानी टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स और थ्री पेन्स यानी three into y, three into y is fifteen, तो प्लस फिफ्टीन, तो six plus fifteen is twenty one. तो टू पेंसिल्स और थ्री पेन्स का कॉस्ट ट्वेंटी वन होगा, जो कि ऑप्शन सी में गिवन है। तो C option is the correct answer.